Assalam u alikum फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं studypool के प्रॉब्लम के बारे में, प्रॉब्लम्स के बारे में जो हर किसी को फेस करने पड़ रहे हैं, ठीक है। आज इस वीडियो में मैं आपको studypool के तीन मेन जो प्रॉब्लम्स हैं उसके बारे में बताऊंगा और इसके सोल्यूशन के बारे में बताऊंगा, और इंशाल्लाह उसके बाद आप studypool के जो वेबसाइट है उस पर आप आसानी से अर्निंग कर सकोगे, ठीक है। तो वीडियो पे जाने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारा ये YouTube channel सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए है और स्टूडेंट्स के लिए हम यहाँ पर ऑनलाइन अर्निंग और यूट्यूब टिप्स देते हैं, ठीक है। अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। अब जो studypool पे जो तीन प्रॉब्लम्स है उसमें से दूसरा जो प्रॉब्लम है, ती-, अ, पहले जो प्रॉब्लम, पहला जो प्रॉब्लम है उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, क्योंकि पहले प्रॉब्लम के, अ, अलावा आप दूसरे प्रॉब्लम से छुटकारा नहीं हासिल कर सकते। दूसरा जो प्रॉब्लम है वो लोगों को यही आ रहा है कि सर अगर हम गूगल से documents उठाएं और उसे एडिट करके अपलोड करें तो क्या हमारी अर्निंग होगी या हमारी documents जो है वो अप्रूव होंगे या वो रैंक करेंगे। तो मैं आपको सिंपल बात बता दूं कि भाई देखें, अगर लोगों ने गूगल पे आके देखना होता है तो वो डायरेक्ट आके देख सकते हैं, ठीक है। अगर वो किसी और प्लेटफॉर्म से उसको देखना होता है तो वो जाके देख सकते हैं, लेकिन वो लोग बेवकूफ़ तो नहीं कि वो studypool पे आके, अ, वो गूगल के उठाए हुए जो documents है उसे देख लें या वो किसी दूसरी वेबसाइट के उठाए हुए documents वो studypool पे देख लें। लेकिन हाँ, अगर वो देखते हैं तो उन डॉक्यूमेंट को आपने इस तरीके से फिर एडिट करना होता है कि उसकी, उसका कोई पता ना चले कि ये गूगल से उठाए हुए documents हैं। ये बात आपको जहन में रखनी है। और मैं आपको ये सजेशन देता हूँ, अगर आप गूगल से उठाते हैं तो उसके बजाय आप किसी बुक या notebook की, अ, notebook की तस्वीर खींच ले, उस, उसे स्कैन करके उसकी पीडीएफ बनाएं या जिप फाइल बनाएं, उसे अपलोड करें, तो इसमें आपकी कामयाबी है और इससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। तो अब बात करने वाले हैं तीसरे टिप की। तीसरा टिप ये है जो लोगों को बार बार, ये लोगों को बहुत मसला आ रहा है कि सर हमने 20 documents अपलोड किए हैं, 10 documents अपलोड किए, 15 documents अपलोड किए, लेकिन कुछ पता नहीं चला। तो मैं ये आपको बता दूं कि अगर आप studypool के वेबसाइट पे जाते हैं और वहाँ पे देखते हैं तो उन्होंने साफ-साफ लिखा हुआ है कि to maximise your earning upload more than thousands of documents. अगर आप लोग अपनी अर्निंग को मैक्सिमाइज करना चाहते हैं तो आप लोगों को अपनी डॉक्यूमेंट जो है उनकी आपने तादाद हज़ार से ऊपर कर, ऊपर कर लेनी है, ठीक है। अब बाज़ लोग 15-20 ये कोई documents नहीं है, ठीक है, और इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर आपके ये documents रैंक करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो आपने करना क्या है, आपने अगर आपने studypool पे बिल्कुल जेन्युइन काम करना है तो आपने बहुत ज़्यादा documents अपलोड करने होंगे, ठीक है। और इसकी अर्निंग मैं आपको ये बता दूं कि इसके अर्निंग आप फिर संभाल नहीं सकोगे, ठीक है। इसकी अर्निंग भी बहुत ज़्यादा होती है।
अब जो रहता है टिप टिप नंबर वन, उसकी की ओर बात करते हैं। तो टिप नंबर वन बहुत से लोगों को मसला इसका आ रहा है, इसके लिए हमें जाना पड़ेगा Studypool के वेबसाइट पर। और Studypool के वेबसाइट पर मैं आपको बताता हूं कि आपने ये काम कैसे करना है जो ये लोगों को बहुत ज़्यादा मसला आ रहा है। यहाँ पर लोगों को अपने documents जो हैं वो अपलोड करने नहीं आते। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ सेल documents पे। सेल documents पे जाने के बाद मैं यहाँ पे माई अपलोड्स पे जाता हूँ। माई अपलोड्स पे जाने के बाद मैं आपको दिखाता हूं कि आपने अपने documents को एडिट करना कैसे, ठीक है। बहुत से लोगों को ये documents, अ, documents की आप एडिट करने का नहीं पता, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैंने एक डॉक्यूमेंट अपलोड किया है व्हाट इज़ नाउन, ये आपको नज़र आ रहा होगा इंग्लिश लिटरेचर नाउन, ये मैंने एक डॉक्यूमेंट अपलोड किया है और मैं इसे करना, करना चाहता हूँ एडिट। तो ऊपर टॉप पे आपको थ्री डॉट्स नज़र आ रहे हैं, आपने इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपने डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर लेना है। डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ, मैंने ये डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं what is noun, English literature what is noun, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखें, ऊपर सबसे पहले आपको नज़र आ रहा है टाइटल, मैंने लिखा है इंग्लिश लिटरेचर नाउन, ठीक है। टाइटल आपने एक अच्छा सा टाइटल कहीं से भी उठाई यहाँ पे पेस्ट करें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये स्कूल लिखा हुआ नज़र आ रहा है। स्कूल में आप अगर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, आप अगर फिफ्थ के स्टूडेंट हो, आप कॉलेज के स्टूडेंट हो, तो आप अपने स्कूल का नेम सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपके स्कूल का नाम हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आता है जी कोर्सेज। कोर्सेज में आपने क्या लिखना होता है, तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है टेक्स्ट बुक, यानी मेरी अपने हाथ से लिखी हुई एक पीडीएफ है, ठीक है। अगर आपकी तो कोर्सेज में आपका मैथमेटिक्स हो तो आप मैथमेटिक्स लिख सकते हैं। यहाँ पर कोर्सेज में मैंने लिखना क्या होगा आपकी आ, समझाने के लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ इंग्लिश, ठीक है। ये ऊपर खुद इसने सजेशन में दे दिया इंग्लिश ग्रामर, मैं यहाँ पे इंग्लिश ग्रामर सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। अगर आपकी मैथ है तो आप मैथ, अगर आपकी फिजिक्स है फिजिक्स, बायो केमिस्ट्री वगैरह जो भी है आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे बारी आती है टैग्स की। टैग्स इंतहाई इंपॉर्टेंट है और टैग्स आपने लगाने कहाँ से हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं सबसे पहले मैं जाता हूँ गूगल पे। गूगल पे जाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आपने टैग्स कैसे लिखने हैं। टैग्स में मैंने यहाँ पे ऊपर सर्च किया वर्ड नाउन, ठीक है। आपने अपना टॉपिक यहाँ पे सर्च करना होगा। मैं सर्च करता हूँ इसे। इसे सर्च करने के बाद यहाँ पे मुझे पीपल आल्सो आस्क के लोग ये भी चाहते हैं, ये भी पूछते हैं। यहाँ पर इसे मैंने, इसने मुझे दे दिया what is noun with example, what is noun in grammar, what are four types of noun, what are five nouns, ठीक है। Types of noun, noun definition and type, noun example, noun definition for class two, proper noun, common noun etcetera. ये जो टैग्स है ये लोग बहुत ज़्यादा सर्च कर रहे हैं। इन टैग्स को आपने उठा के वहाँ पे आपने इसे इस टैग्स के ऑप्शन में आपने इसे सर्च करना है और इसे यहाँ से उठाना आपने कैसे, यहाँ पर सिंपल आपने यहाँ इसका स्क्रीनशॉट लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपने एक एक करके यहाँ पे आपने पेस्ट करना है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वस्सलाम फॉर टुडे। ओके।